रादे रादे दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आएं एक और नई जानकारी चुडिया का आपके उपर बीट करना सुब होता है या सुब अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आए तो प्लीज हमारे चैनल अपनी संस्किर्टी को लाइक करें सबस्क्राइब करें और शेयर करें दोस्तों अगर कुछ गोरहा आपके उपर बीट कर दें तो इसका क्या मतलब होता है हम सब गंदगी से कितना घिरना करते हैं गंदगी तो गंदगी होती है चाहे ओ चिडिया की हो या किसी की भी उससे गीनाना तो लाजमी है वैसे तो चुडिया इतनी समझदार नहीं होती है कि उससे कहां बीट करना है क्योंकि वो तो पंची है उसको क्या पता है जहां मन किया जहां हुआ उनका कर दिया चुडिया को यह क्या कोई पसूपक्षियों कोने कोई इतनी knowledge थोड़ी ना होती है कि कहाँ पर बीट करें जब उन्हें करनी हो तो कहीं भी कर देते हैं चाहे वो किसी के ऊपर ही क्यों न गिरें जिससे वेक्ति के कपड़े और सरीर गंदा हो जाता है उसे गिन्न भी आती है जैदातर चड़िया दाना ही खाती है बहुत से ऐसी चड़िया होती है जो महसार भी खाती है बहुत से लोग चड़ियां को पिंजरे में बंद करके रखते हैं जो की अच्छी बात नहीं है सब को अपनी आजादी पसंद है इसलिए उन्हें खुले आसमान में उड़ना पसंद है चड़िया बहुत मासूम सी होती है और उसे प्रकड़ने को अभी मन करता है लेकिन जब चड़िया हमारे उपर गंदगी कर देती है तो हमें बहुत गुसा आता है अगर चड़िया आपके उपर भी गंदगी कर दे तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब बहुत सुब होता है अगर चड़िया आपके उपर गंदगी करती है तो यह बहुत सुब होता है ऐसा माना जाता है कि आपके बिगडे काम बहुत जल्दी बनने लगेंगे अग और आपके जीवन में खुशे आने वाली है इसलिए चड़िया की गंदगी करने से आपका अच्छा समय आने वाला है आपकी समश्याओं का धीरे धीरे अंत हो जाएगा जिससे आपका मन परसन होगा आपसी प्रेम और सोहर्द बना रहेगा काम काज के रास्ते खुलने लगेंगे दोस्तो जिस चड़िया की गंदगी से हमें इतनी गिन होती है वही हमारे लिए गुड लेकर गुड लक साबित होती है यानि गुड लक लेकर आती है दोस्तो अगर आपको माल जान करें पसंद आयो तो वीडियो को सेयर जरूर करें